अब दोस्तों मेरा नाम है राहूल और यह हमारा हिंदी चैनल है फ्रैपर एक्वा हिंदी तो यह वीडियो में हमने यह बड़ा वाला मॉंस्टर टैंक बना है हमारे अर्वना के लिए जो हमारे साथ चार साल से हैं अगर आप हमारे इंग्लिश चैनल फॉलो कर रहे है तो उसमें आपने देखा होगा इसका जो मैं जब मैं लाया था बहुत छोटा था चोटी थी और अभी यह आल्मोस्ट बीस इंच से ज्यादा उपर हो गई है तो पुराने टैंक में उसके लिए जगा नहीं और पूरा स्टेजर में ये वीडियो में हमने दिखाया है है तो इधर में हमारा पहले दिसकिस टैंक था अभी हमने कंश से ठैंक में रखेर अर्वण अभी हमारे बड़े जो ब mistress की तो जो महें हैं हमारे पास उसको हम एक Livera बनाए बस सैपरेटली एक फ्रेम बना तो जितना जगा है उसके अंदर हम एक बड़ा वाला टैंक ब्लान करें तो यह फ्रेम जो है इसको फिक्स हो जाएगा यह फ्रेम पर अभी जो नया टैंक बनेगा उस 33 इंचेज देप्थ 45 इंचेज विर्थ और 18 इंचेज हाइट होगा यह जो नया फ्रेम हमने बनाया है उसको हम अभी ड्रिल करें एक्जिस्टिंग फ्रेम को तो एक स्टेबिलिटी मिलेगा इसके लिए हम इसको ड्रिल करके फिक्स करें इसके उपर यह दूसरा दिन हम उसके उपर एक लाइवुट डालें एक बड़ा सा पीस तो एक ही लेवल में आएगा टैंक और उसके निचे में तर्मकॉल यह टैंक का बाटम ग्लास है जिस रखके देख रहें कि कैसा साइस सब ठीक है लेवल भी बराबर है भी और इसमें अभी जो बैक ग्लास के लिए विनाइल का स्ट क्योंकि यह टैंक हम घर में बनाएं बिकास बहुत बड़ा टैंक है तो इसको लेकर आना भी बहुत मुश्किल है तो सिलिकोन डालने के बाद इसको हमने क्लैम्प किया है तो क्लैंपिंग के बाद यह फाइनल राउंड आफ शिलिकॉन हम डाल रहे हैं अंदर से भी एक कि यह बड़ा सा टैंक है तो डे सेविन हमने उपर का टॉप संप हमने फिक्स किया है और नीचे से वुड़ पीस रखे उसको सपोर्ट किया है जो भी हमारे पास ब्रीडिंग कोंस थे उसको सब रखे हमने सपोर्ट किया है यह टॉप संप का सेटप है तो सामने फ्रंट ग्लास में हमने एक स्कर्टिंग जैसा डाला है वर्टिकली तो यह सामने वाला ग्लास क्योंकि यह बहुत बड़ा है तो बेंड होने का चांस है इसलिए हम एक वर्टिकल पीश डालने से यह टैंक ग्लास जो है बेंड ने होगा इसके बाद हम साइड ग्लास में भी यह सेंपीस है दस्वा दिन सब ड्राइब होने के बाद हम पानी फिल कर रहे हैं इसमें फिल करने के बाद हमने टेस्ट किया तो ऑल्मस्ट 450 लिटर तक करता है सभी सिलिकॉन का स्मेल जो भी है वह हामफुल तिंग्स को डिसिंफेक्ट करता है प्रटेशन पर मैंगनेट तो सभी टैंक नया टैंक में यह डालना बहुत ज़री है कि ट्वेल्थ डे हमने इसको उठा के उसकी जगह पर रखा बहुत हवी था टैंक और फाइनली वह काम हो गया और तैंक अब अपने जगह पर है सजेसे हमने फ्रंट्ट ग्लास में कहा था साइट ग्लास में भी स्कर्टिंग बहुत ज़रूरी है तो उपर और नीचे रखना बहुत ज़रूरी है वो जगह जो है हमारा पंप आएगा पंप उदर से पानी आके इदर से बाहर आएगा संप सिस्टम के अंदर जाके पंप को हम थोड़ा पानी के ग्राउंड लेवल से उपर रख रहे हैं क्योंकि नीचे का सब वेस्ट वो खीचेगा नहीं और अगर पंप फेल हो गया फेल हुआ तो भी वो पानी पुरा खतम नहीं तो एक बॉटम में एक अल्मोस्ट वान फीट का तक का पानी रहेगा टांक में यह हमने डील वुट से यह रूफ बनाया वुड में डील वुड और रवर वुड का मिक्स है और फ्रंट में एक ओपनिंग रखा है फीडिंग और वाटर चेंज के लिए तो इसके उपर एक क्लियर पॉलिश भी डाल डाला है इसके अंदर में एक छोटा सा ग्रूव डाले हैं जिसके उपर वो ग्लास के उपर बराबर से बेटेगा तो वैसा हमने किया इसको अभी हम उसको घर लेके जाके चेक करेंगे कि कैसा बैट रहा है कि नहीं अद teak to अभी यह बराबर से बैट गया घर पर वेट और लोड अभर और अर परावर से एक तुक्रा यह देक्ट सकते तो अभी बहुत सारा का चीज है टैंक के अंदर बहुत सारा काम बाकी है अभी इसमें हम LED का light fitting करने का है और संप का filtration का partitions भी करने का है यह सब काम है अभी अच्छा दिखर है टैंक है इसमें हमने off-white LED और red LED का mix हमने fix किया एक ACP sheet के ऊपर fix करके डारेक्ली वह रूफ में इसके आमने यह संप का partitions का glass मैं fix कर रहा हूं चार सेक्शन हम बनाए इसके अंदर बीसवा दिन संप पूरा dry हो गया तो इसमें भी हम potassium per magnet डालके disinfect कर रहें अभी यह टैंक को पूरा एक बार clean करके हम water fill करेंगे जैसा पहले बोला था उस वह स्टैंड के ओपर हमारा pump बैटेगा तो अगर वह फेल भी हो गया तो नीचे में almost वन फीट तक का पानी रहेगा तो पूरा टैंक खाली ने हो जाएगा इसके लिए सेफटी के लिए pump को ओपर रख रहें अब पानी फिल कर रहे है नया फ्रेश पानी 450 लिटर पकरता है यह टांक इस प्रोजेक्ट के लिए हमने संसन का हेट्स ट्यूबी टूटाजन फाइंट का पंप यूज के इसका एक डीटेल वीडियो मैं बात में बनाऊंगा लेकिन यह प्रोजेक्ट के लिए हमने यह पं और जैसे आप देख सकते तो फंक्शनिंग भी बराबर से है और ओर फ्लो कुछ होने रहा है तो एक सेक्शन से जाके दूसरे सेक्शन जापी मीडिया आएगा उदर से पानी वापस टैंक के अंदर रिटन आएगा तो ओर आल ठीक चल रहा है अभी हम टैंक को साइक्ल करें तो तीसवा दिन आज यह टैंक था तो उसमें जो मीडिया और स्पांज थे हमने यह नए टैंक में टालकी उसके तो टैंक का साइक्लिंग जल्दी हुआ तो आठ दिन में हमको आरवना को शिफ्ट कर सकते थे हम तो अभी आरवना को फाइनली शिफ्ट कर दिया और अपने यह घर मैं अभी तो अत्वीर सकती है और भुम फिर सकती है पहले दो अलब होती था आप उसको बहुत μεंसे के लिएया जगा है और हमेशा अरवना जब हम रख रहे हैं तो डेप्ट में डेप्ट रहना बहुत जरूर यह टैंक कि यह बहुत लंबा वाला मच्छी है तो उनको भूमने के लिए जगा हमेशा रहना चलिए है तो अवराल डिस विश्टिंग प्रोजेक्ट सब ठीक से हो गया और भी जैसे मैंने बोला यह हमारा नया चैनल है फ्रापर अक्वा हिंदी तो डेफिनेटली सको सब्सक्राइब कीजे और हमको सपोर्ट कीजे तो नया चैनल के लिए आपका एंकरेजमेंट बहुत बहुत इंपोर्टन है और आपको यह प्रोजेक्ट कैसा लगा डेफिनेटली अ अच्छा रहेगा तो अगले वीडियो आने तक बाबाई